तो एपीसोड 2 से लेके एपीसोड 3 तक आप लोग देखी लिए होगी कि मैं का 98 पे हमारे डिस्टिक के अंदर टॉप चान नमबर पर एंड वेस्ट बंगल पर 88 नमबर पर चल रहा था एंड विंडिया पर चलो आप लोगों को दिखा देते इंडिया पर 23 परसन में चल रहा तो बाकी चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं तो चलिए शुरू करते हैं ओके एपीसोड 4 का पहला गेम जो की शुरू हो चुका है और सामने एक बंदा आया था मिलनी लॉंस्पिट से तो इसको डाउन कर दिया तो क्लियार भी कर लेते हैं सबसे पहले ओके इसके तो इक को तो मैं डाउन कर दिया लेकिन और एक बंदा है उदर के साइड़ी ओके ग्लॉड मार लिया शायद से रियाइब करते हैं अब एक इधर चला गया यह बंदा ओके सामनी ही है लेकिन पिक नहीं दे रहा है थोड़ी देर बाद इदर एक और बंदा आ जाता है जो कि एक दम से मुखे सामने आ जाता है तो इसको तो युएंपी से काफी अच्छा कासर डेमेज दे चुका हूं लेकिन मेरा फोन इदर काफी गंदा बला लेक कर रहा था तो इदर थुरा ओके भाई सामने से भी मार रहा है तो ग्लॉर मार लेते सबसे पहले ओके सामनी बंदा ह है एक शायद से मेरे को देखा नहीं ओके चत के ऊपर भी बंदा है तो फाइनली एक सोनिया हो चुका है अब भाई डिमीट्री चालो कर लिया तो सबसे पहले रश कर देते हैं क्योंकि उदर मेरे टीममेट भी है तो कबर दे सकता है उदर से ओके बंदा पैक कर लिया है तो अबी तो इसके पास नाइडी करेक्टर है शायद से ओके एक और बंदा आ गया है उदर के साइडी ओके इदर से मारते है 63 का तो डेमेज लगा है ओके फाइनले डाउन भी हो चुका है यह उंपी से हो गया डाउन तो सबसे पहले इसको क्लियार कर लेते है अरे भाई इदर और बंदा आ गया तो इदर से ग्लॉल लगा लेते है तो सबसे पहले इसको क्लियार कर लेते है और इसके साथ साथ हमारा पास्ट किल भी हो जाता है ओके सामने चलता है एक और डाउन है इसको क्लियार कर लेते है तो मेरे पास अभी डबाल करना है इंडे मिलेगा भी तो भ वरनम क्लियार भी कर लिता है तो मेरा टीममेट का वहेलफ कितना ज्यादा लोऊ हो चुका है कि निभीन निकल पात है कि नहीं तो क्या ही तो फिले टीममेट भी इधर उमर जाता है एपिसोड फोर का दूसरा गेम जोकी शुरू हो जाता है सामने स्कुड़ तो एक को तो मैं डॉन कर दिया, और एक मार रहा है मेरेको काफी गंदा बंदा चुरृ का है तो सामने एक तो कर दिया तो क्या ही तो अभी कर सकता है तो अभी देखते हैं बंदा बाहर निकलते हैं कि नहीं थोड़ी दिर बाद जैसे बंदा बाहर निकला तो 60 का 60 का चार बार दे दिया लेकिन बंदा मरा ही नहीं है तो क्या खाके आया बंदा पता ही नहीं चल रहा है तो अभी सामने च साइडी तो इसको सबसे पहले clear कर लेता है फाइनाली यह भी down हो चुका है तो क्लियर भी हो चुका है थो डियार क्लीर भी हो चुका है जएसे मेरे को कारमांस की यह सही मिल गया तो इधर क्लियर नहीं हो चुका है थोड़ी दर बाद जैसे हम लोग इधर के साइड आते हैं तो देखते सामने पूरी स्कॉड लर रहा है तो इसके बीच में गुज गया और कानाइट एट से दो को तो डाउन कर दिया लेकिन और काफी जादा बंद है ओके थीन डाउन हो चुका है एक और आ गया फाइनली यह है तो फाइनली सी कटीमेड हो जाता है तो अभी क्या होता है मैंचस को बूय आ कर पाता है की दो के बाइसाब तो अब इदर से मारने की कोश्य करते हैं ओके एक और बंदा उदर सी मार रहा है तो अभी देखते हैं भूईया कर पाते हैं कि नहीं तो जोन भी तो आ रहा है शायद उसके पास भी जोन नहीं है इदर से मारने की कोश्य करेंगे तो उदर भी एक बंदा है तो अभी दस सेगंड बाद जोन भी रानिंग हो जाएगा तो अभी देखते हैं एकदम लाज जोन है इसके बाद को सरकल भी नहीं है तो घ्रेंट को घ्राइज घ्रारेई तो सबसे बाई और देता हूं लेकिन इदर और भी बंदर है तो देख के खिलना पठाएँ तो अब लोड नीचे बंदा और शायद से नीचे के सिड़ी है तो मेरे बाद कोई गनी नहीं है तो सबसे पहले गारे लेके निकलता हूं थोड़ी दर बाद मैं जैसी गारे लेके इदर के साइड आया तो देखा चट पे एक बंदा है इस गर के उकोंग है तो जुम करके फाइनली इसका टीम एली मिनिट हो जाता है तो इसके साथ मेरा दो कील कारनाइड इपसे नहीं है तो अभी देखते हैं इदर से तुदेखने रहा है सामने लगा अभाई दो बंदा एक को सबसे पहले मारता हूं डाइन हो जाता है क्या फुम इसकोने कर लेए सबसे पहले एक और बंदा है तो इंदर के कि अभी मेरे पास जोन भी निया भी लाश्ट का दूई बंधा बचा है पिछले मैच के तरह सिचेशन हो गया तो इस मैच को तो मैं भूईया निकल के रहूंगा कैसी भी करके थार दो की बीच में बढ़ने को मार रहा है तो मैं भी उसको मार घा तो देखे क्या होता है मेरे को सबसे पहले सुपार मेडिकेट मार लेते हैं अभी जाके राश्कार नहीं इसको उरा दिया हुँ अभी लास्ट का इक ही बंद बचा है तो अभी सामने ओके डैमेज तो आया एक और आया फाइनली सोनिया हो चुगा रहे में इदर ओके मेरे बाद इंजेक्शन है तो सबसे पहले चलके रश करते हैं शायद एक और बार इंजेक्शन मार रहा है तो फाइनली खतम हो जाता है तो फाइनली इंतेजर का गड़ी खतम हुआ तो अभी चलके देखते हमारा कानन डेट का वेपन गोई टाइटल कहा ताब आगा है लेकिन सफर इतना आप लोग समझ होँ इतना फटा जीस बाइनली तो बाकी चली देखा देते हम लोग कितने नंबर पर आ चुक है और इंडिया के अंदर करने के लिए 25 करने कि हम लोगों को कितना इदर ग्लोरी चाहिए तो इदर देखी सकते हो 10,314 जो की टॉप 100 के लिए चाहिए तो अभी 3-4 दिन मेरे को टाइम लगा का इंडिया के अंदर गुसने के लिए तो आज के लिए इतने आगर आप लोगों ने यह तक वीडियो को देखा तो दिल से दन्य और उने वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई बाई